आज हम एक ऐसे स्टोक को फार डिसकस करने वाले हैं जिसमें आज की ट्रेडिंग सेस्न में तीन परसंड के आप्रोक्स में हमें यहाँ पर रेली देखने को मिला है तो चलिए इस स्टोक से लिटेम सारे इंफरमिसन एक बार देखेंगे तो इस तो बीडियो को पहले एक बार करने चाहूंगा कि फिर मेरे यूट्यू चुंग सेस्टाइब की जाएगा तकि मेरे जो भी वी वीडियो आएगा नेक्स्ट उसका नोटिफिकेशन आप लोगो मिल जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हो आज की ट्रेडिंग सेस्न में इस स्टोक में हमें तीन परसंड के आसपस का राईडि देखने को मिला है अगर बात करें पिछली फाइव ट्रेडिंग सेसन का तो यहाँ पे अधर स्टोक में 11 परसंड के आसपस का मुनाफ़ा का यहाँ पर हमें फिकर देखने को मिल रहा है और दोस्तों बात करें के पिछली एक साल का इसका प्राइस का गर तो पिछली एक साल में इस स्टोक में only में 2% के आसपस का मुनाफ़ा में देखने हो मिल रहे है पिछली 5 फिर की बात करेंगे तो यहाँ पे 270% के आसपस का मुनाफ़ा में देखने हो मिल रहे है जो कि अपने आप में काफी strong है हाला कि दोस्तों जब इस स्टोक की प्राइस only में 80 रुपए के आसपस में टेट करती हो देखने हो मिला था वहाँ से आप लोग के बीडियो बने के डिस्कस किया था दोस्तों इस स्टोक में हमें खरतारी करना चाहिए फ्यूचर में इसका प्राइस काफी आगे जाती हो अगर बात करेंगे सबसे अधिक दिनों के इसका प्राइस का ग्राफ का तो यहां पर 80% के आसपस का मुनाफ़ा का फिगर हमें देखने हो मिल रहा है जो कि एभी फिगर अपने आप में आच्छा कसा है तो यहां पर मैं आप लोग से डिस्कस कर रहा हूँ JSW Energy Limited के रिगारिंग स्टोक अभी तक अपने सेर होल्डर को अच्छा कसा मुनाफ़ाद दिया है और फिवचर में भी हमें आच्छा कसा इसमें रैली देखने को मिलेगा दोस्तों बात करेंगे इस स्टोक का अगर बात करेंगे इस स्टोक का पीरिश्यों का दोस्तों तो यहां पर बात करेंगे इस स्टोक का पीरिश्यों का दोस्तों तो यहां पर हमें 24 हमें देखने हो मिल रहे है अगर बात करेंगे इस का इंडस्ट्री के पीरिश्यों का तो यहां पर only हमें 21 का हमें figure देखने को मिल रहा है इनकि थोड़ा सा इसका price हमें फिलाल हमें high देखने को मिल रहा है हला कि हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर return on capital employed का तो यहाँ पर EV figure हमें अच्छा कर देखने को मिल रहा है तो EV figure हमें ठीक है कि देखने को मिल रहा है यहाँ पर दोस्तों इसका face video की बात करेंगे तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि हम बात करेंगे इस stock में यहाँ पर promoter का holding का 75% के आस प्रस का holding है जो कि आप्ने आप में काफी strong है और दोस्थो बात करेंगे यहाँ पर क्या promoter का cár कोई przeci combining बीए तो 11% के आसपर में यहाँ पर olduğ europé में प्लेज देखने को मिल रहे है जूकि हम बात करेंगे depth है दो जो कि यहाँ पर debt का figure भी अपने आप में यहाँ पर देख सकते हो 11,000 कोड़ से above का है यहाँ कि debt काफी अधिक है इसके उपर और दोस्तों बात करेंगे freehold cash का तो यहाँ पर देख सकते हो 658 कोड़ का यहाँ पर figure है जो कि अपने आप में काफी strong है तो stock हमें ठीक ठाक देखने को मिल रहा हला कि इस company के उपर यहाँ पर debt का figure हमें काफी अधिक यहाँ पर देखने को मिला है हाला कि यहाँ पर देख सकते हो इसके quarterly result आप लोग के सामने में यहाँ पर September quarter में company ने अच्छा कासा यहाँ पर sales का figure शो किया था हाला कि जोन quarter के according हमें गिरावाट देखने को मिला है sales के figure में और दोस्तों बात करेंगे यहाँ पर afflating profit का तो यहाँ पर September quarter के यहाँ पर afflating profit का figure इनकी जोन quarter के according यहाँ पर हमें गिरावाट देखने को मिल रहा है हाला कि यहाँ पर देख सकते हो sales का इस साल में कितना strong तरीके से हमें यहाँ पे figure देखने को मिला है पिछले साल के according और दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे operating profit का तो एवी figure अपने आप में यहाँ पे काफी strong तरीके से देखने को मिल रहा है पिछले साल के according तो जो इसका early यहाँ पे figure है sales का operating profit का यह हमें काफी strong तरीके से देखने को मिल रहा है हलाकि हम बात करें कि net profit का दोस्तों तो यहाँ पर देख सकते हो net profit का figure भी यहाँ पर काफी अच्छा कासा हमें देखने को मिल रहा है पिछले साल के according इस साल में और दोस्तों बात करें यहाँ पर इनकी result service का regarding तो यहाँ पर company के पास काफी अच्छा कासा यहाँ पर result service का figure देखने हो मिल रहा हलाकि every year company अभी तक काफी strong तरीके से increment के साथ में यहाँ पर figure stroke किया है जो कि आप लोग के समने में और दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पर ब्रोइंस का regarding तो यहाँ पर debt काफी अधिक है company के उपर जो कि आप लोग के समने में और दोस्तों बात करें fix asset का तो fix asset का figure यहाँ पर अच्छा कासा हमें यहाँ पर देखने को मिला है यहाँ कि September quarter में और दोस्तों बात करें यहाँ पर यहाँ कि इस stock में FI के holding के DIA के holding का उससे फिले हम बात करेंगे promoter का तो यहाँ पर भी हमें 75% के आसपस का holding के देखने को मिल रहा है जो कि दोस्तों यहाँ पर FI के holding 5% से above का है और यहाँ पर DIA के holding भी काफी strong तरीके से हमें देखने को मिल रहा है जो कि हम बात करेंगे यहाँ पर retail investor का holding का तो AB figure अपने आप में अच्छा कसा है तो CR holder return भी हमें ठीक ठाक देखने को मिल रहा है आप लोग इस stock के उपर focus पना के रख सकते हो future में इसका price हमें 400 के भी cross करके आगे जाती हुए देखने को मिल सकता है तो बात करेंगे अगर यहाँ से इस stock में थोड़ा भूत हमें गिरावट देखने को मिलता है तो इसका price हमें यादि की 250 के अपर उसमें आती हुए देखने को मिलेगा otherwise future में इसका price हमें 400 के भी cross करके आगे जाती हुए देखने को मिल सकता है तो सुमेट करेंगे वीडियो अच्छा लगा है तो प्रीज मेरे यूटिज को सकता है प्रीजिगा तक मेरे जोबी वीडियो एक निक्स्ट उसका नोट्रिफिकेशन आप लोगों मिल जाएगा